Fault Current Calculations and Relay Setting, Relay Coordination पर बालकों में एक कारेशाला हुई कारेशाला में प्रतिभागियों को Fault ढूनने और उन्हें सुधारने की तक्निकों से अफगत कराया गया ताकि विद्योत की बाधा रहित आपूर्ती सुनिश्चित की जा सके कारेशाला से सैंत्र एक और सैंत्र दो के लगभग तीस प्रतिभागिला भानवित हुए Fault Current Calculation and Relay Setting, Relay Coordination पर आयोजित कारेशाला का संचालन मुंबई की प्रशिद्ध कंपनी पावन लिंकर के विश्चाग्य स्री स्री मेहता ने किया उन्होंने प्रतिभागियों को प्रजेंटरिशन के माध्यम से Fault की गर्णा और Relay सवनवेयन के अनेक आधनिक तरीकों की जानकारी थी श्री मेहता ने बताया बालको में ये जो प्रोग्राम रखा हुआ है जिसका टाइटल है Fault Current Calculation and Relay Setting Relay Coordination ये एक बहुत मात्वपुर्णा विशय है जो बालको के Electrical Engineers के लिए जानना और समझना और Implement करना बहुत जरूरी है बालको का जिस तरह से Expansion हो रहा है और जिस तरह से नए-नए प्लांट आ रहे है 540 मेगाओट का CPP है, 270 मेगाओट वाला पुराना CPP है नया पॉट लाइन का Rectifier 2 का जो प्लांट है तो Capital Equipment जो लगे हुए है Generators है, Transformers है, Switchyard Equipments है ये सबका Continuity में Reliability Without Failure of Power चलना बहुत जरूरी है और ये चलने के लिए जितने भी सारे इसके Protections बनाए हुए है तो ये Protection को अपने Coordination में चलना भी बहुत जरूरी है जितने भी Engineer करीबन 28-30 Engineer Attend कर रहे है ये सबी को इससे पूरी System के लिए बहुत ही फाइदा होगा Overall System में जहां कहां भी कोई भी छोटी भी कोई गलतिया हो तो ये अगर Engineers इसको समझ पाए तो समझने से जब कभी भी कोई Fault होने वाला है या Fault हो गया तो उसको समझने में Troubleshooting करने में हमको ये Knowledge बहुती मात्वा पूरना है कारशाला से लाभानवेत पति भागी ने बताया मैं काफी दिन से इस ट्रेनिंग का वेट कर रहा था इवन जब मैं अपने डिपार्टमेंट में अपने सर को काफी बोलता था कि ये ट्रेनिंग हम लोगों को अटेंड करना है रियली मैं तो बहुत एंज्वाई कर रहा हूँ